आयुर्वेद समाधान में आपका स्वागत है। जोडों का दर्द हमें पैरों के गुटनों, कोहोनियों, गर्दन, बाजूं और कूलों में हो सकता है। एक चोथाई चमच अद्रक का पाउडर ले लिजिए, एक चोथाई चमच हल्दी का पाउडर ले लिजिए और आप मीठे की जगे शहद का सेवन कीजिए। आप चाहें तो विदी देख लीजिए, दो गलास पानी को वाल लीजिए और उसमें आदा चमच हल्दी और अद्रक पाउडर डाल लीजिए। और इस मिश्रन को 10-15 मिनिट तक ऐसे ही छोड़ दीजिए। उसके बाद इसमें शहद भी डाल सकते हैं और आप इस काड़े कास दिन में दो बार सेवन कर सकते हैं। कुछी दिनों में रेजल्ट आपके सामने होगा। ये तीनों चीजे जरूर मिला कर आपको करनी है। अब खाली लेसुन का भी इस्तिमाल कर सकते हैं। वो कैसे करेंगे जरह देख लीजिए। लेसुन की 10 कलियों को 100 ग्राम पानी एवं 100 ग्राम दूद में मिलाकर पकाएं। पानी जल जाने पर लेसुन खाकर दूद पीने से दर्द में लाब होता है। विदी देख लीजिए कैसे करना है। 250 ml दूद लेजिए। उतने ही पानी में 2 लेसुन की कलियां ले लीजिए। एक एक चम्मस सौट और हरड तथा एक एक चम्मस दाल चीनी और छोटी लाची डाल कर आप इसे पकाएं। पानी जल जाने पर वही दूद आपको पीना है। दूसरा प्रियोग है लेसुन की दो कलियां रोज सुबह खाली पेट खाएं। सरसों की तेल में लेसुन की कलियां डाल कर भून लें और दिन में दो बार प्रभावित हिस्से पर लगाएं तथा मालिश करें इस विदी से आपको बहुत लाब होगा। दोस्तो आईरवेज समाधान जीवन जीने की एक पद्दती है जिसमें बताये गए नुसके वैद्यों की राय के मताविक होते हैं। जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब लाइक और शेर कीजिए आईरवेज समाधान क्योंकि आईरवेज समाधान है हर रोग का निदान